हेलो फ्रेंड्स एंड बेलकम बैक टू दी चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हैच एप डिलक्स के एश्टेक मॉडल की बारे में जब से हेरो ने स्प्लेंडर प्लस के एश्टेक मॉडल को लॉंच किया है तभी से आप लोग मेरे पास काफी ज़्यादा कॉमेंट कर रहे हो इनस्टाग्राम पर डियम कर रहे थे फेस्बुक पर डियम कर रहे थे की भाई हमको एश्टेक मॉडल कब तक इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा और अगर देखने को मिलेगा तो क्या कुछ new features देखने को मिलेंगे क्या कुछ price देखने को मिलेगी तो HF Deluxe का new model आपको काफी जल्ड मेभी जून या फिर जुलाई तक इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकता है और अगर आप लोगों को HF Deluxe के hashtag model के बारे में A to Z detail से जानना हो अच्छे से जानना हो तो आप इस वीडियो को पूरा देख लें और बिल्कुल भी skip ना करें तो चलिए फिर वीडियो को start कर लेते हैं तो HF Deluxe के new model में आपको काफी सारे update देखने को मिलेंगे सबसे first update आपको इसके meter console में देखने को मिलेगा इसमें आपको fully digital meter console देखने को मिल जाएगा जैसा meter console आपको इस blender के ashtec model में देखने को मिलता है ठीक बैसा ही meter console आपको इसके new model में भी देखने को मिलेगा जिसमें आपको RPM meter, speedometer, fuel gauge, service minder, trip meter, smart tax technology, turn by turn navigation, side stand, cut off feature यानि कि इसमें आपको सारे के सारे advanced features देखने को मिल जाएगे इसके अलावा इसमें आपको front के side में LED DRL देखने को मिल जाएगी जिसके कारण इसका front का लोग काफी improve होने वाला है, काफी eye catchy होने वाला है rear के side में LED tail light देखने को मिल जाएगी integrator solution में ही देखने को मिलेंगे बात कर लेंगा tire size के बारे में तो tire size आपको पहले से similar ही देखने को मिलेंगे इसमें आपको front में 80 section का 18 inch का tubeless tire और rear में भी आपको 80 section का 18 inch का tubeless tire देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको front में 240 mm का disc brake rear में 130 mm का drum brake plus cbs या फिर abs बैसे काफी कम chance है कि इसमें आपको abs देखने को मिले इसमें आपको cbsc देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको 99.7 cc का single cylinder 4 stock 2 bulb air cooled bs6 fi engine देखने को मिलेगा जो की generate करेगा लगभग में 8.1 bhp के aprox power और 8.3 newton meter के aprox torque तो इसकी power figure आपको पहले से similar देखने को मिलेगी और इसमें आपको वही 4 speed का gear box देखने को मिलेगा बात करनें अगर इसकी price के बारे में तो मान के चलिए कि इसकी price यहाँ पर लगभग में 2 से लेकर 3000 रुपे तक increase होने वाली है और बदले में आपको इसमें काफी सारे advance features देखने को मिलेंगे launch date के बारे में तो मैंने आपको वीडियो के starting में ही बता दिया था कि HF Deluxe का hashtag model आपको June या फिर July तक Indian market में देखने को मिल सकता है तो इस bike के बारे में यही news मुझे आप से share करनी थी अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा अब मुलाकात होगी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए स्वास्त्राइए मस्त्राइए राइट से जैहिंद